तो दोस्तों, इस साल जब से Ladakh में भारत और China के बीच में टेंशन बढ़ा है तो तब से ही भारत द्वारा Ladakh के बॉर्डर रीजन में काफी ज्यादा मजबूती किया गया है। ये मजबूती डिप्लॉयमेंट के सेक्टर में हो या फिर आर्मी के ट्रांसपोर्टेशन को लेके। इवन भारत द्वारा Ladakh में बीते कुछ महीनों में इंफ्रास्ट्रक्चर को भी काफी ज्यादा मजबूत किया गया है और अब China को टक्कर देने के लिए भारत के इस इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट में आने वाले साल के April महीने तक एक बहुत बड़ा तब्दीली आएगा और ये तब्दीली है एडिशनल हेलीपैड को लेके। Ladakh में इंडियन आर्मी के एसेसिबिलिटी को और connectivity को तीन सौ पैंसठ दिन और 24 घंटा मजबूत रखने के लिए ये 36 एडिशनल हेलीपैडों का कंस्ट्रक्शन किया जा रहा है, जिनमें से ज्यादातर हेलीपैड ऐसे remote area में होगा जहां पे इन हेलीपैडों के द्वारा इंडियन आर्मी के रणनीतिक भागीदारी को और मजबूत किया जा पाएगा। Ladakh के लेफ्टिनेंट गवर्नर R K Mathur के एक ऑफिशियल स्पोक्सपर्सन द्वारा हाल ही में जानकारी दिया गया है कि remote लोकेशन में बनने वाले 36 एडिशनल हेलीपैड को लेके लेफ्टिनेंट गवर्नर द्वारा एक रिव्यू लिया गया है। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए ये भी बता दूं कि उनके तरफ से ये भी जानकारी दिया गया है कि ये, ये Ladakh union territory में बनने वाले सबसे बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्टों में से एक है। उनके द्वारा जानकारी ये भी दिया गया है कि ये जो 36 नया हेलीपैड है ये खाली remote area को Ladakh हेडक्वार्टर के साथ नहीं जोड़ेगा, बल्कि सर्दी के दरमियान tourism और हॉस्पिटलिटी इंडस्ट्री को भी मजबूत करेगा। जबकि उनके द्वारा ये भी जानकारी दिया गया है कि यह विजिटर्स के लिए आने वाले समय में आकर्षण बनने का भी एक महत्वपूर्ण जरिया होगा। जबकि उनके द्वारा ये भी बताया गया है कि आने वाले समय में इससे भी अधिक मात्रा में हेलीपैडों का कंस्ट्रक्शन Ladakh union territory में किया जाएगा, जिनमें से कुछ ऐसे भी हेलीपैड होगा जो armed forces द्वारा इस्तेमाल किया जाएगा। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इसी साल जब China के साथ भारत का झड़प शुरू हुआ था तब भारत द्वारा Leh Ladakh में अपने नया नवेला अपाचे हेलीकॉप्टर और चिनूक हेलीकॉप्टरों का भी डिप्लॉयमेंट किया गया था। इन हेलीकॉप्टरों को ट्रांसपोर्ट और अटैक रोल में इस्तेमाल किया जा सकता है और भारत के ये नया नवेले बनने वाले हेलीपैडों का इस्तेमाल भारत ऐसे ही हेलीकॉप्टरों को लिए आने वाले समय में करेगा। दोस्तों, इस तरीके के इंफ्रास्ट्रक्चर के वजह से आने वाले समय में भारत अपना रणनीतिक महत्व को चाइनीज ऑक्यूपाइड तिब्बत से लगे हुए बॉर्डर में खाली नहीं बढ़ाएगा, बल्कि अपने डिप्लॉयमेंट को तेज गति से कर पाएगा। इवन ऐसे हेलीपैड के मदद से भारत अपने इक्विपमेंटों को भी बॉर्डर के उन क्षेत्रों में पहुंचा पाएगा जहां पे रोड connectivity लगभग ना के बराबर है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।